हम बनाएंगे मुहासे के लिए दवाई। जो मुहासे मुहासे निकल आते हैं तो जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं तो मुहासे निकलते हैं, जैसे कि चौदह से अठारह बीस साल के अंदर बहुत ज़्यादा निकलते हैं, फिर कम हो जाते हैं अपने आप, धीरे धीरे बीस बाईस साल के बाद में कम होने लगते हैं। तो मुहासे जब निकल आते हैं तो उनको वो ठीक होने के लिए कोई भी दवाई लाओ कहीं से भी तो वो फ़ायदा नहीं करती है। तो उसके लिए हम आज एक दवाई बताएंगे, तो उससे क्या आसानी से मुहासे जो हैं ख़त्म हो जाएंगे। दो तीन बार लगाने के बाद में इसको और अपने आप धुल जाएगा। इसको जैसे दवाई की तरह लगा देना है और उसके बाद में इसको धुल लेना है, और उससे क्या होगा कि वो मुहासे आपके जड़ से ख़त्म हो जाएंगे और फिर दोबारा निकलेंगे नहीं। अगर मुहासे निकलते हैं फेस पर तो जैसे साबुन है, साबुन और मतलब जो फेस वाश होता है, ये सब चीज़ें नहीं लगानी है। ये सब चीज़ें अगर अगर आप लगाएंगे तो फेस पे मुहासे निकलेंगे ही निकलेंगे। अगर आपके पास दूध, कच्चा दूध है तो कच्चे दूध से जो है फेस को साफ़ कर सकते हैं। कच्चा दूध थोड़ा सा ऐसे ले लेके और बस फेस पे लगा दो, थोड़ी देर के लिए छोड़ दो, अपने आप मैल छोड़ देगा फेस। और इसके अलावा में शहद और नींबू से भी साफ़ कर सकते हैं। तो फेस पे अगर साबुन लगाएंगे तो आपके दाने और मुहासे बहुत ज़्यादा निकलते ही निकलते हैं। और जैसे जिसके मुहासे निकलते हैं तो उसको गर्म चीज़ें नहीं खानी है। गर्म चीज़ें खाएंगे तो मुहासे निकलेंगे, ये गर्मी से निकलते हैं, गर्मी के कारण शरीर में गर्मी हो जाती है। तो उसके लिए क्या लेना, ये छाल है, नीम की छाल। नीम का पेड़ जो होता है, जो नीचे से मोटा सा उसका जो तना जाता है, तो उसी में से ये छुड़ा लेना है। ऐसे फटी फटी सी हो जाती है, दिखाएंगे, फटी फटी सी हो जाती है, तो उसको ही छुड़ा लेना है। थोड़ी सी ले लेना, उसको पानी में भिगो देना है, जैसे घंटे दो घंटे के लिए भिगो दें। और फिर उसके बाद में इतनी सी छाल लेके और इसको घिस लेना है। कैसे घिसना है, ये लिया, ये जैसे सिल सिलबट्टे का ये लोढ़ा है, तो इसमें इस तरीके से ऐसे घिस लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और तुरंत ही घिस जाती है। अगर जैसे कोई दिक्कत हो रही है तो थोड़ी देर भिगो दो, अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है तो थोड़ी देर के लिए भिगो के छोड़ दें। और इस तरीके से इसको घिसेंगे, जैसे किसी भी पत्थर पे, कोई भी पत्थर हो, इस तरीके से घिसना है इसको। दोनों हाथों से घिस सकते हैं, हम एक हाथ से बना रहे हैं वीडियो।
इस तरीके से घिसना है। ये फोड़े फोड़े फुंसी पे भी लगाते हैं, इससे बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। ये ठंडा होता है ना, इसको नीमकठा बोलते हैं हमारे यहाँ गांव में। नीम की छाल, नीमकठा कुछ भी बोल सकते हैं। दाने भी छोटे छोटे निकल रहे हैं, उसमें भी लगा देंगे तो आराम मिल जाता है। कोई भी स्किन प्रॉब्लम हो रही है उसमें भी आराम मिलता है नीमकठा। ये पहले की चीज़ें हैं और हम लोग भूल गए हैं, याद नहीं रहता है। जब वो प्रॉब्लम होती है तब याद आता है कि हाँ ये हम लोग लगाते थे सब। तो इस तरीके से ये घिस लेना है। और इतनी सी जैसे काफ़ी है, एक जैसे मुहासे पे मुहासे जैसे ये जैसे जैसे ये दाना है तो इस पर ऐसे करके लगा देना है, ऐसे करके, और लगा के इसको छोड़ देना है, अपने आप ये धुल जाएगा। जैसे नहाने धोने के बाद में फेस पे इस तरीके से अप्लाई कर लेना है और उसके बाद में इसको सूखने देना है। सूख जाएगा, उसके बाद में एकदम ठंडा ठंडा सा लगेगा, उसके बाद में अपने आप धुल जाएगा। और इससे ना बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा, फोड़े फुंसी हों या मुहासे हों तो उस पर लगाने के लिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।